Hello friends, I am your business दोस्त आशीष अग्रवाल और आप सभी देख रहे हैं Franchise Batao. दोस्तों, Franchise Batao पर जो आज Business Idea मैं आपके लिए लेकर आया हूं, ये एक सुपर हिट Business Idea है। ये Business Idea आप भले छोटे से गांव में करें या बड़े से बड़े शहर में करें, हर जगह चलने वाला Business Idea है। तो दोस्तों, आप जरूर जानना चाहेंगे Business Idea क्या है। दोस्तों, ये Business Idea है 99 Business Store का Business Idea. दोस्तों, हो सकता है कि आपने भी 99 रुपीस की बहुत सारी शॉपिंग करी होंगी, आपने कई बार सेल्स देखी होंगी कि हर माल 99 रुपीस का या फिर 99 store से आपने जरूर शॉपिंग करी होंगी। तो क्या आप जानते हैं कि 99 store वाले कितना प्रॉफिट मार्जिन कमाते हैं? क्या आप ये जानते हैं कि अगर आप इस बिजनेस को शुरू करना चाहेंगे तो आपको कितना इन्वेस्टमेंट लगाना पड़ेगा, कितनी आपको जगह की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, आपको किसी स्टोर की फ्रेंचाइजी लेनी पड़ेगी या फिर आप अपना बिजनेस भी शुरू कर सकते हैं। दोस्तों, इसी तरीके के बहुत सारे क्वेश्चंस मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स के माइंड में आते हैं और बहुत लोग मेरे यूट्यूब चैनल के कमेंट्स में लिखते हैं कि हम किस तरीके से 99 store शुरू कर सकते हैं, हम किस तरीके से अपना 99 store बना सकते हैं। तो आज के वीडियो में मैं आपको दो चीज़ें बताने वाला हूं। सबसे पहले कि किस तरीके से आप अपना 99 store शुरू कर सकते हैं और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि किस तरीके से आप किसी 99 store की फ्रेंचाइजी ले सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन जरूर दबाइएगा, क्योंकि बेल नोटिफिकेशन के बिना अब आपको मेरे नए वीडियोस नहीं आएंगे। सो फ्रेंड्स, ये 99 store होता क्या है? क्या 99 store पर हर माल सिर्फ निन्यानवे रुपए का मिलता है? दोस्तों, होता ऐसा ही है, लेकिन जरूरी नहीं कि सिर्फ 99 का मिले। यहां पर आपको अलग-अलग वैरायटी के सामान मिलते हैं, जैसे कि 99 में भी मिलता है, 199 में भी मिलता है, 299 में भी मिलता है। जैसा सामान है, जिस टाइप की क्वालिटी है, जिस टाइप का उसका यूसेज है, उसके हिसाब से अलग-अलग प्राइसेस में आपको मिल जाता है। लेकिन हर एक प्राइस के लास्ट में 99 जरूर होता है। ये होता है 99 store franchise. यहां पर आपको मिलता क्या-क्या है दोस्तों? यहां पर आपकी रोजमर्रा की जरूरत में आने वाली सभी चीजें मिलती हैं। जैसे कि दोस्तों, अगर हम बात करें कि अगर क्लोथिंग की, तो दोस्तों हो सकता है कि आपको टी शर्ट्स मिल जाए, निकर्स मिल जाए, आपके अंडरगारमेंट्स मिल जाए, आपको शर्ट्स एंड ट्राउजर्स भी मिल सकते हैं। यहाँ पर कुछ भी सामान मिल सकता है। आपके किचन वेयर में, किचन में यूज आने वाली बहुत सारी आइटम्स मिल सकती हैं। जैसे कि दोस्तों आजकल ग्लव्स आते हैं किचन में यूज में आने वाले हैं। ग्लव्स के अलावा थर्मस बोतल, आपको, अ, मसाला रखने वाला सामान, आपको टेबल वेयर, आपको नाइफ्स, लाइटर्स, ऐसे बहुत सारे सैकड़ों सामान आपको मिल सकते हैं। बाथरूम की बाल्टी मिल सकती है और इसके अलावा आपको कप सेट मिल सकते हैं, मग सेट मिल सकती हैं, ट्रे सेट मिल सकते हैं। दोस्तों, इसकी लिस्ट हजारों लंबी लिस्ट हो सकती है। 99 store पे आप कोई भी सामान बेच सकते हैं। और दोस्तों, आपने देखा होगा कि अगर आपके शहर में कोई 99 store खुलता है तो वहां पर कितनी भीड़ आती है। तो दोस्तों, अगर आप भी 99 store खोलेंगे तो आपके पास कस्टमर की कमी नहीं रहने वाली है, बशर्ते कि आपका माल अच्छी क्वालिटी का हो और आपके प्राइसिंग जेन्युइन हो। अब यहां पर आपका प्रॉफिट मार्जिन कितना होता है दोस्तों? जो आप 99 रुपीस का आइटम परचेज करते हैं, क्या आपको पता है कि जो स्टोर ओनर होता है उसकी परचेज कितने की होती है?
जैसे कि दोस्तों वाटर बोतल का सेट होता है जो आपको 99 रुपीज़ में मिलता है, वो वाटर बोतल का सेट आपको सिर्फ 50 से 55 रुपए में मिल सकता है। कप सेट्स होते हैं जो आपको 99 रुपीज़ में मिलते हैं, वो सिर्फ 40 से 50 रुपए के बीच में मार्केट में अवेलेबल हो जाते हैं। इसी तरीके से बहुत सारे अलग-अलग आइटम जो 99 रुपीज़ में मिलते हैं वो दुकानदार 30 रुपए से लेकर 60 से 70 रुपए तक परचेज करता है। तो यहाँ पर जो दुकानदार का प्रॉफिट मार्जिन होता है वो 30% से लेकर 60% तक होता है। कई बार दोस्तों खरीदारी सस्ती होने की वजह से प्रॉफिट मार्जिन बढ़ जाता है और कई बार बहुत अच्छा माल भी वो बहुत कम रेट में बेच देता है, जिससे कि उसकी दुकान में ग्राहक बना रहे। दोस्तों ये बिजनेस पॉलिसी है, इस पॉलिसी को अगर आप भी अपनाएंगे तो आपके पास ग्राहक लगातार आएंगे। तो ये आपको मैंने बताया कि प्रॉफिट मार्जिन कितना होता है, 30% से लेकर 60% तक का प्रॉफिट मार्जिन होता है। अगर आप अपना भी शुरू करना चाहते हैं तो किस तरीके से शुरू कर सकते हैं। दोस्तों इसके लिए आपको क्या-क्या चाहिए? सबसे पहले एक 100 स्क्वायर फीट से लेकर 1000 या 2000 जितना बड़ा आप बनाना चाहें आपको एक उतनी बड़ी दुकान चाहिए। ये दुकान आपकी अपनी भी हो सकती है या फिर आपको किसी अच्छी लोकेशन में रेंट पे लेनी पड़ेगी। दोस्तों लोकेशन कैसी होनी चाहिए? दोस्तों लोकेशन ऐसी होनी चाहिए कि चलते फिरते आपके ग्राहक को, लोगों को नजर आए कि हर माल 99 रुपीज में या फिर 99 store, क्योंकि यहां पर आपके पास रनिंग कस्टमर बहुत आने वाला है। अगर किसी मॉल में होगी अगर ये फ्रेंचाइजी तो बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि मॉल में अगर फुटफॉल बहुत ज़्यादा है तो एक बार कोई भी ग्राहक सिर्फ क्यूरियोसिटी की वजह से आपकी दुकान में जरूर घुसेगा और आपकी दुकान में 300, 400, 500 चीज़ें होंगी, बहुत सारे गिफ्ट आइटम भी होंगे, बहुत सारे ऐसे आइटम भी होंगे जो कि लोगों को बड़े पसंद आते होंगे। वो हर ग्राहक 2 पीस, 4 पीस, 5 पीस परचेज करके लेके जाएगा। इस तरीके से अगर आपकी दुकान में डेली के 200 ग्राहक भी आते हैं और 200 ग्राहक सिर्फ दो-दो चीज़ परचेज करते हैं, मतलब सिर्फ 200 रुपये का परचेज करते हैं, तो डेली की चालीस हज़ार रुपये की सेल हो जाती है। और महीने की आसानी से अगर 25 दिन भी आप इनको, 25 दिन भी अगर आप ओपन करते हैं तो 10 लाख रुपए की सेल हो जाती है। और यहां पर अगर आपका 30% भी मार्जिन है तो 3 लाख रुपए महीने का आप कमा सकते हैं। इसमें से आपको डिडक्ट क्या-क्या करना पड़ेगा, मतलब आपके खर्चे क्या-क्या हैं, एक बार खर्चों पर नजर डाल लेते हैं, क्योंकि दोस्तों खर्चे ही वो वजह है जिसकी की वजह से कोई भी बिजनेस बड़ा बनता है या फिर कोई भी बिजनेस बंद हो जाता है। तो खर्चे क्या-क्या हैं? सबसे पहला खर्चा आपकी दुकान का रेंट। तो आपको यह देखना है कि आपकी दुकान की सेल्स आप एंटिसिपेट कर सकते हैं। अगर कोई बड़े शहर में है तो 10 लाख से लेकर 25 लाख के बीच में आ सकती है, लेकिन अगर ये किसी छोटे शहर में या फिर गांव में आप खोल रहे हैं तो वहां पर आपकी सेल महीने की 2 लाख, 3 लाख या 5 लाख से ऊपर नहीं आएगी। तो आपको सबसे पहले सेल एंटिसिपेट करनी है और उस सेल्स का 5% से ऊपर आपको रेंट नहीं देना। जैसे कि अगर आप मानते हैं कि किसी बड़े शहर में खोल रहे हैं और 10 लाख की सेल आ सकती है तो 10 लाख का 5% पचास हज़ार होता है, तो पचास हज़ार से लेकर सत्तर हज़ार रुपये तक आप किराए की दुकान ले सकते हैं। लेकिन अगर आप किसी गांव में खोल रहे हैं, वहां पर आपको लग रहा है कि 3 लाख की सेल आएगी तो 3 लाख का 5% पंद्रह हज़ार रुपये होता है। तो आपको ये चाहिए कि प्राइम लोकेशन पे या फिर अच्छी फुटफॉल वाली लोकेशन पर जो आपको जगह मिल जाए वो 15 से बीस हज़ार रुपये में मिल जाए, सो that कि आप जो प्रॉफिट कमाएंगे उसके अंदर से आप रेंट आसानी से दे पाएं। इसके अलावा आपको 2 लड़के जरूर रखने पड़ेंगे, क्योंकि होगा क्या कि ग्राहक जगह जगह जाएगा, आपके सामान को इधर उधर भी कर सकता है, आपके सामान को उल्टा पुल्टा भी कर सकता है, खोल खोल के भी देख सकता है। तो इसलिए उनको हर समय उस सामान को व्यवस्थित करना पड़ेगा। तो सामान को व्यवस्थित करने के लिए और साथ ही साथ आपको ये बताने के लिए कि कौन सा सामान घट गया है, कौन सा सामान कम हो गया है, इसके लिए आपको दो लड़के जरूर रखने पड़ेंगे। और साथ ही साथ या तो आप स्वयं या फिर आपका कोई विश्वासी गले पर होना चाहिए, मतलब कैश काउंटर पर होना चाहिए, ताकि आपकी कैश में कभी कमी ना आए। इसके अलावा जो खर्चे होते हैं, बड़ा खर्चा होता है इलेक्ट्रिसिटी बिल का और मार्केटिंग का। दोस्तों मेनली ये चार ही खर्चे हैं, रेंट, लड़कों की सैलरी, बिजली का बिल और मार्केटिंग। ये चार मेनली खर्चे हैं। इसके अलावा मिसलेनियस हज़ार दो हज़ार का चाय पानी का वगैरह खर्चे हैं, तो इसको हम बहुत बड़ा खर्चा नहीं मान सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये आपको बहुत ध्यान में रखने हैं और आपको कोशिश ये करनी कि सारे खर्चे 15% के अंदर अंदर आपके निपट जाएं, क्योंकि यहाँ पर प्रॉफिट ज़्यादा है, इसलिए आप खर्चे 15% तक रख सकते हैं। लेकिन वहीं पर जैसे कि मैंने आपको अपने किराना स्टोर के वीडियो में बताया था, अगर वहां पर आपने खर्चे 15% कर लिए तो आप 5% नुकसान में चले जाएंगे। मतलब 10 लाख की सेल करके पचास हज़ार रुपये जेब से भरेंगे, क्योंकि वहां पर प्रॉफिट मार्जिन इतना नहीं आता है, लेकिन यहां पर आपको प्रॉफिट मार्जिन ज़्यादा आता है। तो दोस्तों यहां पर हम किस तरीके से आपकी हेल्प कर सकते हैं 99 स्टोर खुलवाने के लिए। दोस्तों Franchise Batao आपकी पूरी पूरी हेल्प कर सकता है। सबसे पहले आपकी ब्रांडिंग में किस तरीके से आपकी ब्रांडिंग होगी, दूसरा आप स्टॉक कहां से लेंगे, क्या स्टॉक लें, कैसे बेचें, प्रमोट कैसे करें। दोस्तों ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं जहां पर Franchise Batao आपकी हेल्प करेगा आपका स्टोर ओपन करवाने के लिए। तो अगर आप अपना स्टोर ओपन करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन पे आपको गूगल फॉर्म मिलेगा, उस गूगल फॉर्म में भी अपनी डिटेल फिल कर सकते हैं। हमारी टीम खुद आपको कॉल करेगी। दोस्तों इसके लिए आपको कुछ कंसल्टेंसी चार्जेस पे करने पड़ेंगे, लेकिन दोस्तों जितना कंसल्टेंसी चार्ज आप पे करेंगे वो दोस्तों किसी भी स्टोर की Franchise फी का आधा भी नहीं होगा। जी हाँ फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताने वाला हूं Franchise मॉडल के बारे में। दोस्तों अगर आप किसी जाने माने 99 स्टोर की Franchise लेंगे तो आपको बेनिफिट क्या होगा। सबसे पहला बेनिफिट तो ये होगा क्योंकि दोस्तों लोग उस ब्रांड को जानते हैं, तो हो सकता है कि आपके दुकान में ज़्यादा फुटफॉल आ जाए या फिर सेल्स ज़्यादा हो जाए। दूसरा बेनिफिट क्या होगा कि आपको हर बार परचेजिंग के लिए जगह जगह नहीं भटकना पड़ेगा, आपको बार बार परचेजिंग के लिए लोगों से बात नहीं करनी पड़ेगी, वन स्टॉप आपकी परचेजिंग हो जाएगी। तीसरा बेनिफिट, कई बार दोस्तों ये जो Franchise ओनर्स होते हैं आपके लिए ब्रांडिंग करते हैं, आपके लिए प्रमोशन करते हैं, तीसरा बेनिफिट ये है। लेकिन आपको ऐसे किसी भी स्टोर की Franchise लेने के लिए कम से कम 3 लाख, मैक्सिमम 7 लाख रुपए तक Franchise फीस देनी पड़ेगी। ये Franchise फीस नॉन रिफंडेबल होती है, आपको वन टाइम फीस होती है 3 लाख रुपए से लेकर 7 लाख रुपए तक ये फीस आप पे कर देंगे। इसके अलावा आपका फर्नीचर फिक्सचर का खर्चा है, इसके अलावा दोस्तों आपको स्टॉक परचेज करने का खर्चा है। तो अगर आप किसी भी जाने माने स्टोर की Franchise लेना चाहते हैं तो आपको कम से कम 10 लाख रुपए से लेकर 30 लाख या 40 लाख रुपए तक का इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप अपना स्टोर खोलना चाहते हैं तो आप चाहें तो सिर्फ 1 लाख रुपए लगाकर, या फिर आप जितना मर्जी ज़्यादा बड़ा खोलना चाहें 5 लाख, 10 लाख या 20 लाख रुपए लगाकर, जितना पैसा लगाकर खोलना चाहें उतना पैसा लगाकर स्टोर ओपन कर सकते हैं। और फ्यूचर में अगर आपका ब्रांड अच्छा चल जाता है, आप लोग अगर प्रॉपर तरीके से अपने ब्रांड को मैनेज कर लेते हैं, आप लोग सही सॉफ्टवेयर इंप्लीमेंट कर लेते हैं, स्टॉक पॉइंट को अगर आप सही बना लेते हैं, तो फ्यूचर में अपने ब्रांड की फ्रेंचाइजी भी आप दे सकते हैं। तो ये फायदा है दोस्तों अपने ब्रांड बनाने का। सो फ्रेंड्स, मैं आप सभी लोगों को बताना चाहूंगा कि इस समय अगर आप कोई नया बिजनेस करना चाहते हैं तो कम इन्वेस्टमेंट में 99 store का बिजनेस एक बहुत बढ़िया बिजनेस अपॉर्चुनिटी है। यहां पर लॉस के चांसेस ना के बराबर हैं, क्योंकि यहां पर जितनी भी चीजें हैं वो सेल होने वाली चीजें हैं, हाई प्रॉफिट मार्जिन वाली चीजें हैं। हर घर को इसकी जरूरत है, हर आदमी को इन चीजों की जरूरत रहती है, हर आदमी आपका क्लाइंट है, आपका प्रोस्पेक्टिव बायर 100% है। जी हाँ दोस्तों, आपको मार्केट सेगमेंटेशन नहीं करनी है, हर कोई आपका प्रोस्पेक्टिव बायर है। आप सिंपली थोड़ी सी प्रमोशन करके, थोड़ी सी मार्केटिंग करके बायर्स को अट्रैक्ट कर सकते हैं। सो फ्रेंड, इसके लिए आपको Franchise Batao भी हेल्प करेगा, हम भी बताएंगे कि किस तरीके से आप बायर को अट्रैक्ट कर सकते हैं, किस तरीके से अपनी फ्रेंचाइजी को सक्सेसफुल बना सकते हैं। सो फ्रेंड्स, देखते रहिए Franchise Batao चैनल। और साथ ही साथ मैं आप सभी को याद दिलाना चाहूंगा कि अगर अभी तक आपने आत्मनिर्भर भारत बिजनेस कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट नहीं किया है तो आज ही पार्टिसिपेट करें। इसमें पार्टिसिपेशन के बहुत सारे फायदे हैं। ऊपर वीडियो का लिंक दिया गया है, इस लिंक पर क्लिक करें और आप जानें कि किस तरीके से आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे शेयर करना ना भूलें, क्योंकि बहुत सारे दोस्त, बहुत सारे भाई नया बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, उनकी हेल्प करें इस वीडियो को शेयर करके। मैं हूं आशीष अग्रवाल, आपका अपना बिजनेस दोस्त, और आप सभी देख रहे हैं Franchise Batao. धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।